Electric is the craze. Live big, just feel the space. Jump in on the bass.
September 9, 2022 world EV day और इंडियन ईवी मार्केट के लिए दो दो खुशखबरी। पहली, Mahindra ने अपनी XUV 400 को अनवील कर दिया और दूसरी, Tata ने अपनी हैचबैक टियागो के इलेक्ट्रिक वर्जन को टीज कर दिया। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पहली न्यूज के बारे में, यानी XUV 400 के बारे में। मेनली कंपेयर करेंगे इसको अभी की segment leader Nexon EV Max से। अब आप बोलोगे कि nexon ev prime क्यों नहीं, तो इसके लिए आपको पूरी वीडियो को देखनी पड़ेगी। In terms of dimension and size, no doubt Mahindra XUV 400 clear winner है, क्योंकि वो nexon ev max के जैसे सब 4 मीटर सेगमेंट में नहीं आती है। As compare to Nexon EV Max, XUV 400 around 207 mm लंबी है, 1 मीटर चौड़ी है, 18 mm ऊंची है। वहीं XUV 400 की व्हील बेस 102 mm लंबी है nexon ev max से, जिसका सीधा मतलब है कि XUV 400 में ज़्यादा लेग रूम और हेड रूम देखने को मिल जाएगी nexon ev max के मुकाबले। स्पेस के साथ साथ XUV 400 में 378 लीटर की बूट स्पेस मिलता है, जो कि 28 लीटर बड़ा है nexon ev max से। दोनों ही XUV 400 और nexon ev max में ऑलमोस्ट सेम बैटरी पैक मिलता है, जो कि है XUV 400 में 39.4 किलोवाट पर आवर की और nexon ev max में 40.5 किलोवाट पर आवर की। लेकिन XUV 400 में छोटी बैटरी पैक होने के बावजूद 456 किलोमीटर की रेंज क्लेम की जाती है, जो कि ऑब्वियसली रियल लाइफ में कम होने वाला है। nexon ev max में 437 किलोमीटर की रेंज क्लेम की जाती है। दोनों ही SUVs में front wheel drive drive train मिलता है। वहीं XUV 400 में 147 bhp की पावरफुल इलेक्ट्रिक मोटर मिलता है और nexon ev max में 140 bhp की। XUV 400 8.3 second में 0 to 100 kilometre तक की स्पीड को अचीव कर सकती है।
इतना सब देने के बावजूद Mahindra वाले 2 पॉइंट पे पिघल गए।
लेकिन यार यहाँ मैं पिघल गया।
पहला जो कि है इसका इंटीरियर इंटरफेस, जो कि 2022 में भी वही XUV300 वाला है। इस पॉइंट पे नेक्सॉन EV में ज़्यादा प्रीमियम इंटीरियर मिलता है। और दूसरा पॉइंट है XUV400 के ड्राइविंग मोड के नेम, जो कि है फन, फास्ट और फियरलेस, जो कि ऐसा लग रहा है फास्ट एंड फ्यूरियस का सीक्वल चल रहा है। XUV400 में 3 ड्राइविंग मोड आता है और nexon ev max में 2 ड्राइविंग मोड आता है, ड्राइव एंड स्पोर्ट्स। लेकिन Mahindra ने XUV400 को अभी सिर्फ और सिर्फ अनवील किया है और इसका लॉन्च जनवरी 2023 में है। तब तक Tata कोई नया एडिशन लॉन्च कर देंगे, सॉरी फेसलिफ्ट लॉन्च कर देंगे। आज के लिए बस इतना ही। आप कमेंट सेक्शन में बताइए क्या नेक्सॉन EV अभी भी इंडिया की टॉप सेलिंग EV बनी रहेगी।
कोई सेंस है इस बात की?